Hello to all. Last के वीडियो में हमने देखा था कि स्कैनर क्या होता है और स्कैनर के टाइप्स कौन-कौन से होते हैं। आज हम जिन Input Devices के बारे में जानेंगे वो डिवाइसेस भी स्कैनर कैटेगरी या फिर स्कैनर फैमिली को ही बिलोंग करती हैं। That means वो स्कैनिंग का ही काम करती हैं। तो आज की हमारी जो सबसे पहली डिवाइस है वो है M I C R, that means magnetic ink character recognition या फिर मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर भी इसे बोलते हैं। तो एम आई सी आर जो डिवाइस है वो हमारे पेपर डॉक्यूमेंट की ओरिजिनलिटी को रिकॉग्नाइज करती है, that means verify करती है। तो, अ, एम आई सी आर जो होता है वो जिन डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करता है उन डॉक्यूमेंट्स पर एक स्पेशल इंक के कोड प्रिंटेड रहते हैं, जिन कोड को स्कैन करके एम आई सी आर ये पता लगाता है कि वो डॉक्यूमेंट ओरिजिनल है या फिर फेक है। Most commonly M I C R का यूज़ बैंक के द्वारा किया जाता है चेक को स्कैन करने के लिए। आप लोगों ने जो चेक देखा होगा, यहाँ पर चेक में ये एक बॉटम एरिया में एक लाइन होती है जिसे M I C R line भी कहते हैं या फिर M I C R portion भी कहते हैं। इस चेक पर लास्ट में आपने देखा होगा कि यहाँ पर कुछ नंबर्स प्रिंटेड रहते हैं। ये जो नंबर्स रहते हैं इन नंबर्स को ही M I C R code कहा जाता है। तो एम आई सी आर, अ, जो डिवाइस होती है वो इसी कोड को डिटेक्ट करती है और चेक करती है कि हमारा, अ, जो चेक है वो ओरिजिनल है या फिर फेक है। M I C R code जो होता है वो नाइन डिजिट्स का होता है, जिसमें फर्स्ट थ्री डिजिट्स जो होती हैं वो आपके सिटी के कोड को रिप्रेजेंट करती है, मतलब आपके सिटी के नाम को। मिडिल जो थ्री, अ, डिजिट्स होती हैं वो आपके बैंक के कोड को, मतलब बैंक के नाम को रिप्रेजेंट करती हैं, और लास्ट की जो थ्री डिजिट्स होती हैं वो आपकी जो बैंक की ब्रांच होती है उसके कोड को रिप्रेजेंट करती है। ये जो हमारा है ये है एम आई सी आर। यहाँ पर चेक को इंसर्ट करके स्कैन किया जाता है एंड then ये पता लगाया जाता है कि आपका ये चेक ओरिजिनल है या फिर फेक है। नेक्स्ट जो हमारे Input Device है वो है ओ सी आर। ओ सी आर का फुल फॉर्म होता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्निशन या फिर ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर। जब हम नॉर्मली स्कैनर से किसी भी हमारे डॉक्यूमेंट को स्कैन करते हैं तो वो क्या करता है कि हमारे उस डॉक्यूमेंट की एक डिजिटल इमेज हमारे कंप्यूटर सिस्टम में या हमारे डिवाइस में स्टोर कर देता है।
लेकिन ओ सी आर जो रहता है वो क्या करता है, मतलब ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्निशन जो डिवाइस है वो हमारे द्वारा स्कैन किए गए, सॉरी ओ सी आर द्वारा स्कैन किए गए जो डॉक्यूमेंट रहता है, जिस भी डॉक्यूमेंट को वो स्कैन करता है उसकी एक डिजिटल इमेज तो बनाता है हमारे डिवाइस में, हमारे कंप्यूटर सिस्टम में, लेकिन वो एक ऐसी इमेज बनाता है that means वो हमारे द्वारा, सॉरी, हम ये जो स्कैन किया हुआ डॉक्यूमेंट है इसकी जो इमेज रहती है उसको कंप्यूटर में स्टोर करता है, लेकिन उस इमेज को नेक्स्ट जो हमारी डिवाइस है वो है ओ सी आर, मतलब ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्निशन या फिर ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर। नॉर्मली जब हम किसी भी स्कैनर से अपने डे, डेटा को या अपने किसी भी डॉक्यूमेंट को स्कैन करते हैं तो स्कैनर क्या होता है, करता है कि हमारे उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट की एक डिजिटल इमेज को या मतलब सॉफ्ट कॉपी को हमारे डिवाइस में या फिर हमारे कंप्यूटर सिस्टम में स्टोर कर देता है। आ, लेकिन ओ सी आर क्या करता है, ओ सी आर से जब हम किसी भी अपने डॉक्यूमेंट को स्कैन करते हैं तो वो हमारे डॉक्यूमेंट का जो भी डेटा रहता है, जो भी मटेरियल रहता है, उस मटेरियल को आ, उन कैरेक्टर्स को इमेज में से लेकर हमारे सिस्टम में टेक्स्ट मटेरियल के रूप में स्टोर करता है, मतलब एडिटेबल फॉर्मेट में उसको कॉपी कर देता है। That means कि हमारे ये जो डॉक्यूमेंट है, जैसे हमने इसको स्कैन किया है तो ये स्कैन की जो इमेज तो बनाएगा, लेकिन इस इमेज के जो कैरेक्टर्स रहेंगे, जो हमारा ये डेटा रहेगा, इसको हम चेंज कर सकते हैं, मतलब इसमें एडिट कर सकते हैं। तो ये एडिटेबल कैरेक्टर्स में डायरेक्टली इसको स्टोर कर देता है हमारे कंप्यूटर सिस्टम में। नेक्स्ट हमारी इनपुट डिवाइस है ओ एम आर। इसका फुल फॉर्म होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर। आप लोगों ने शायद ओ एम आर शीट सुना होगा, तो ओ एम आर शीट शायद कुछ लोगों ने अगर देखी भी हो तो ओ एम आर शीट का जनरली यूज़ कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में किया जाता है। जैसे हम लोगों के एग्ज़ाम्स में, स्कूल में जैसे हमारे एग्ज़ाम्स होते हैं तो उसमें हमारे जो एम सी क्यूज़ आते हैं, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, मतलब सही विकल्प चुनो वाले जो ऑप्शंस आते हैं, जिसमें हमें चार ऑप्शंस दिए रहते हैं और उनमें से हमें किसी एक को सिलेक्ट करना होता है। वैसे ही ओ एम आर शीट जो हमें मिलती है उस पर हमारे पर्टिकुलर किसी एक क्वेश्चन के चार ऑप्शंस या उससे ज़्यादा ऑप्शंस हो सकते हैं और हमें उस पर किसी पर्टिकुलर किसी एक ऑप्शन पे टिक करना होता है या फिर सर्कल जो होता है उसे फिल करना होता है। तो ओ एम आर जो रहता है वो भी एक स्कैनर डिवाइस ही है जो स्कैनिंग का काम करता है। तो ओ एम आर जो रहता है वो हमारे द्वारा फिल किए गए उस पर्टिकुलर सिंगल कॉलम को फिल कर किए हुए या फिर टिक किए हुए कॉलम को डिटेक्ट करता है और उसके अकॉर्डिंग ही हमारे उस ओ एम आर से हमारे उस डेटा को कलेक्ट करता है एंड then हमारे कंप्यूटर सिस्टम में फीड करता है या फिर स्टोर करता है एंड then उस, उसके बाद ही हमारा स्कोर कार्ड जनरेट होता है। लेकिन इसके लिए हमारे कंप्यूटर सिस्टम में उस पर्टिकुलर ओ एम आर के सॉफ्टवेयर का होना भी ज़रूरी है। ओ एम आर जो स्कैनर रहता है, इसकी स्कैनिंग स्पीड भी बहुत फास्ट होती है। ये thousands of O M R sheets per hour, मतलब एक घंटे में हज़ारों ओ एम आर शीट्स को स्कैन कर सकता है। इसके बाद नेक्स्ट हमारी डिवाइस है बारकोड रीडर। बारकोड रीडर को समझने के पहले हम ये देखते हैं कि बारकोड क्या आता है। बात करें हम अगर बारकोड की तो ये जो दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पर वर्टिकली ब्लैक कलर की और वाइट कलर की लाइंस दिख रही हैं अलग-अलग विड्थ की, और साथ में ये कुछ नंबर्स आपको प्रिंटेड दिख रहे हैं। तो बारकोड जो होता है वो ये इन्हीं लाइंस और नंबर्स के कॉम्बिनेशन को ही बारकोड कहते हैं। जब भी हम सामान ख़रीदने जाते हैं तो पर्टिकुलर हर प्रोडक्ट पर इस तरीके का बारकोड प्रिंटेड रहता है। तो बारकोड रीडर जो रहता है वो क्या करता है, इस बारकोड को स्कैन करता है और इस बारकोड के अंदर छुपी हुई जानकारी को हमारे कंप्यूटर सिस्टम में स्टोर कर देता है। आमतौर पर जब हम शॉपिंग के लिए जाते हैं तो हमने शॉपिंग मॉल में या सुपर मार्केट्स में देखा होगा कि बिलिंग काउंटर पर जब हम जाते हैं तो वहाँ पर बिलिंग काउंटर पर एक इमोबाइल स्कैनर एक डिवाइस लगा होता है जिसमें से रेड कलर की लाइट निकलती होती है, जिसे लेज़र लाइट बोलते हैं, या उनके हाथ में इस तरीके की एक डिवाइस रहती है जिसे हाथ में वो पकड़कर वो हमारे पर्टिकुलर हर एक प्रोडक्ट को स्कैन करते हैं। तो वो स्कैन करते हैं हमारे प्रोडक्ट को, मतलब हमारे प्रोडक्ट के ऊपर प्रिंटेड जो बारकोड रहता है उसको स्कैन करते हैं। तो आ, हर प्रोडक्ट का पर्टिकुलर एक अलग-अलग अलग बारकोड होता है जिसमें अलग-अलग इंफॉर्मेशन होती है, जैसे उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट का वेट, उसकी प्राइस, उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट या एक्सपायरी डेट। हर प्रोडक्ट का अलग बारकोड होता है। और एक ऑर्गेनाइजेशन है यूनिफॉर्म कोड काउंसिल यूसीसी, जो हर एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को उसका एक अलग बारकोड प्रोवाइड करती है। तो ये थी हमारी आज की डिवाइसेस। नेक्स्ट वीडियो में हम आ, कुछ और डिवाइसेस के बारे में समझेंगे। Thank you.